लोग shrimad bhagavad gita के दसवें अध्याय के नवें श्लोक को देख रहे हैं। भगवान यहाँ पे जो प्रीति से युक्त उनका भजन है उसके स्वरूप का वर्णन कर रहे हैं। वो कैसे होता है, भगवान का प्रीतिपूर्वक भजन कैसे होता है, इसका वर्णन वो कर रहे हैं। तो मेरे पीछे बोलिए, मच्चित्ता मदगत प्राणा बोधयन्तः परस्परं
मच्चित्ता मद्गता प्राणा बोधयन्तः परस्परं।
कथयन्तश्च मां नित्यं तुष्यन्ति च रमन्ति च।
कथयन्तश्च मां नित्यं तुष्यन्ति च रमन्ति च।
मच्चित्ता मद्गत प्राणा बोधयन्तः परस्परं
मच्चित्ता मद्गता प्राणा बोधयन्तः परस्परं।
कथयन्तश्च मां नित्यं तुष्यन्ति च रमन्ति च।
कथयन्तश्च मां नित्यं तुष्यन्ति च रमन्ति च।
मच्चित्ता मद्गत प्राणा बोधयन्तः परस्परं
मच्चित्ता मद्गता प्राणा बोधयन्तः परस्परं।
कथयन्तश्च मां नित्यं तुष्यन्ति च रमन्ति च।
कथयन्तश्च मां नित्यं तुष्यन्ति च रमन्ति च।
मच्चित्ता, उनका चित्त मुझ में ही लगा रहता है। मदगत प्राण, उनके प्राण मुझ में ही गत अर्थात लगे हुए हैं, या मेरे उनकी इंद्रियां मुझ में लगी हुई, सभी इंद्रियां। बोधयन्तः परस्परम, और एक दूसरे को वो प्रबोधित करते हैं। जैसा कि आप लोग श्रीमद् भागवत में बहुत बार देख चुके हैं, जैसे उद्धव जी और विदुर जी का संवाद आप सुन रहे हैं, तो वे एक दूसरे को कृष्ण के बारे में प्रबोधित कर रहे हैं। मैंने ये बात क्यों बोली? क्योंकि हम सुनते हैं कि भाई bhagwad gita एक शास्त्र है, उसके बाद किम अन्य शास्त्र विस्तार है, किसी और शास्त्र के विस्तार करने की जरूरत क्या है? तो अन्य शास्त्र के विस्तार करने की जरूरत नहीं है तो फिर ये भागवत क्यों बोली, प्रश्न आ सकता है। लेकिन देखिए, उसी बात का विस्तार किया जा रहा है, अन्य बात का विस्तार नहीं किया जा रहा है। कुछ समझ पा रहे हैं? जो भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को प्रबोधित किया, यहाँ प्रबोधन कर रहे हैं कि नहीं? भगवान प्रबोधन कर रहे हैं अपने बारे में, अपनी भक्ति कर रहे हैं। <laughs> इतना अच्छा Krishna katha लग रही है कि कृष्ण स्वयं बता रहे हैं, वो भी कहीं मौका नहीं मिला तो युद्ध स्थल पे चालू हो गए। तो अब भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन जो बात बोल रहे हैं उसी का विस्तार रूप, उसको डीपली आप भागवतम में सुनोगे। क्या कोई भक्त हैं जिन्होंने आपस में इस प्रकार से प्रबोधन किया? मान लो कोई प्रश्न करे तो भागवत में तो अनेक उदाहरण इस प्रकार के भरे हुए हैं, अनेक दृष्टांत, अनेक कथाएं हैं। परीक्षित महाराज, शुकदेव गोस्वामी इत्यादि इत्यादि बहुत सारे भक्तों के बारे में, सूत गोस्वामी, शौनक ऋषि। यदि कृष्ण कथाश्रयम, यदि कृष्ण का कथा का आश्रय आपके संवाद से तभी बोलिए, ऐसे करके उन्हें बात करिए। तो एक इंटरेस्टिंग बात है, भगवान केवल ये अप्रिशिएट नहीं कर रहे हैं कि भक्त पढ़ करके चुप रह जाए। लिखा है यहाँ पे, केवल अध्ययन करने के बारे में भगवान नहीं बोल रहे हैं।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अध्ययन करने के बारे में बोल ही नहीं रहे हैं, बिना अध्ययन के कैसे व्यक्ति बोलेगा, लेकिन केवल अध्ययन करके रह जाने से पूर्ण कृपा नहीं मिलेगी। That's only half the work. प्रबोधित का, प्रबोधित करना, कुछ अच्छा लगा तो बोलेंगे ना। यस्यानुभावमखिला श्रुतसारम एकम, शुकदेव गोस्वामी जी को shrimad bhagavatam श्रुति के सार, वेद के सार के रूप में अनुभव हुई है। श्रुतिसार मतलब वेदों का सार और श्रुतिसार मतलब जो सुनने वाली वस्तुएं, जो भी उनका सार सबसे अच्छी वस्तु के रूप में अनुभव हुआ है तो उसको बोल रहे हैं। तो अगर वाकई हम लोग गीता पढ़ रहे हैं, भागवत पढ़ रहे हैं, तो कुछ न कुछ अच्छा आपको मिलेगा ही। उससे आप भक्तों को प्रबोधित कराइए, उससे भगवान प्रसन्न होंगे। अब और क्या बचा रह गया? परम पूज्य वृंदावन चंद महाराज समझा रहे थे कि कोई व्यक्ति पूछे कि भाई वैष्णव ग्रंथों को पढ़ने से क्या लाभ है, तो कहते हैं भगवान प्रसन्न होते हैं। तो भगवान प्रसन्न होते हैं, और भी कोई लाभ है इसके चाहिए, लाभ चाहिए। जब भगवान प्रसन्न हो गए आपसे तो और क्या लाभ है? यहाँ भगवान प्रसन्न होते हैं इसमें संदेह है, भगवान स्वयं बता रहे हैं कि मैं इनकी ये सेवा को विशेष रूप से नोट करता हूँ। क्या नोट करते हैं? प्रबोधित करना। तो प्रबोधन करने के जरूरी है कि कोई प्रबोधित होना भी चाहे। ये आप लोग बहुत से भक्त जिनके घर में सब लोग भक्त नहीं हैं, वह बड़ी दिक्कत देख रहे होंगे कि भाई कुछ सीख तो लेते हैं लेकिन सुनने वाला कोई नहीं, सीखने वाला कोई नहीं है। आप किसी को सिखा दो, सिखाना चाहो तो वो भी नहीं। <laughs> एक भक्त बता रहे थे कि उनका गला दबाने लगे आ गया। अरे बाप रे, ये टीचर कोई टीचर तो खैर नहीं मान रहे, लेकिन भक्ति करने के लिए कोई गला दबाने लग जाए तो बड़ा कठिन हो जाएगा। Some people can be in such strange localities. कुछ सुनाई पड़ रहा है, जैसा प्रबोधित करने वाला भगवान को प्रिय है, ऐसा ही प्रबोधन को स्वीकार करने वाला भी प्रिय है। इसीलिए तो कह रहे हैं बोधयंतः परस्परम। कोई भगवान के बारे में प्रश्न कर रहा तो वह भी बहुत अच्छा है। तो आप लोग कहेंगे प्रभु जी हम तो कोई प्रश्न नहीं करते हैं। गलत। क्या ये मन में प्रश्न नहीं है कि आज क्या बोलेंगे? ऑब्वियसली आप लोग शिष्टाचार को जानते तो ये नहीं कि सभी लोग मैसेज करने वाले प्रभु जी आप क्या बोलेंगे आज, क्या बोलेंगे, <laughs> ऐसा बोले ना। लेकिन फिर भी ये तो जिज्ञासा लेके आए हैं ना कि मैं आज क्या गीता पे बोलूँगा। तो दोनों लोगों का भगवान मतलब प्रशंसा कर रहे हैं कि दोनों ही शुद्ध भक्त हैं। तो आप कहेंगे हाँ हाँ आप हमारी तारीफ करते रहते ताकि हम लोग आते रहें। नहीं भाई, हम नहीं कह रहे हैं, देखो भगवान बोल रहे हैं। जब कोई व्यक्ति अब पूछेगा तभी तो उसका प्रबोधन किया जाएगा। किसी की कोई इच्छा ही ना लेके आए तो कैसे बताइए, बताया जाएगा। देखिए मैं स्पेशली उन भक्तों का जो मेरे सामने बैठे हैं, मतलब रूम वाले और जूम वाले, उन भक्तों का जिनका वीडियो ऑन है उनकी सराहना कर रहा हूँ, क्योंकि जो वीडियो ऑफ किए मैं उनकी निंदा नहीं कर रहा हूँ, वो है ही नहीं मेरे लिए, तो वह मेरे लिए उत्साहित, मुझे उत्साह करेंगे, ऐसा हो नहीं रहा है। They, they are doing one way process, वो आ रहे हैं, ठीक है, हमको लग रहा है कि इतने भक्त आ गए, लेकिन जो वाकई वीडियो ऑन करके आ रहे हैं तो वह सेवा कर रहे हैं। Do you agree? और अगर नहीं समझ में आए तो किसी का वीडियो ऑफ उसको पढ़ा कर देखना, हो, हो सकता वो है ही नहीं। Is it not?
आपको मैं समझाने का प्रयास किया, देखिए प्रणिपात का भावना तो भक्तों में है, नम्रता की भावना है, परिप्रश्न भी है, ठीक है, लेकिन सेवा क्या एक्सपेक्ट की जा रही है कि कम से कम एक घंटा तो बैठ के सुने। बच्चों को छः छः घंटा पढ़ाते हैं, है कि नहीं? यहाँ अगर एक घंटा भी नहीं निकल पा रहे तो विचार कीजिएगा। मैं निंदा नहीं कर रहा हूँ, विवेक दे रहा हूँ कि क्या ये एक घंटे की सेवा भी नहीं निकाल सकते हैं? क्या सारा काम इसी समय करना होता है? और आप ये भी नहीं कह सकते कि प्रभु जी आप तो ब्रह्मचर्य आश्रम में है, ये तो कोई नहीं कह सकता ना, कोई कह सकता है इधर? अच्छा, so this all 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 points are ruled out. फिर क्या प्रभु जी आपको नौकरी करने जाना नहीं पड़ता है, तो क्या पढ़ना नहीं पड़ता है? जो टीचर पढ़ते हैं उन्हें पढ़ाना नहीं पड़ता। मैं खाली क्या बात बोल रहा हूँ कि महत्व होना चाहिए, महत्व बुद्धि होनी चाहिए कि ये एक घंटा भगवान को प्रसन्न करने के लिए, डायरेक्टली भगवान को प्रसन्न करने के लिए, कोई इनडायरेक्ट वे में नहीं है। बोधयन्तः परस्परम। I become encouraged when I see devotees are there, when I see, not assume. <laughs> I not assume, when I see. कथयन्तश्च माम नित्यम, और मेरे बारे में कथनोपथन, कथनोपथन, कथनोपकथन करते हैं। तुष्यन्ति च रमन्ति, इस प्रकार संतुष्ट होते हैं और आनंदित होते हैं। वैसे तो मुझसे रहा नहीं जा रहा। विदुर जी और उद्धव जी शाम को मिले थे, और अब आज शाम को सुनना आप कि वह एक दूसरे को कथनोपकथन, कथन उपकथन कह रहे थे। मान लो मैं विदुर हूँ और आप उद्धव हैं, तो आप मुझे बता रहे हैं कि भगवान ने आप पर कैसे कृपा करी, और विदुर जी बता रहे हैं कि उनके जीवन में भगवान ने उन पर कैसे कृपा की। व्हाट एन अमेजिंग स्टेटमेंट्स। दो महाभागवत है, उन पर तो कृपा की बाल्टी की बाल्टी हो रही है, ऐसे कहना चाहिए। अरे भगवान वहां था मैं ना, मुझ पर यह कृपा की, अरे वहां पे वहां था, मुझ पर यह कृपा की। ऐसा करते करते पूरी रात बीत जाएगी। समझ में आ रहा है इस तरह से बातें? कभी आप किसी भक्त से चर्चा करिए कि आप कृष्ण भावना में कैसे आए, फिर आप पूछिए कि आप कैसे आए, तो बहुत सारी बातें खुल जाएंगी उसमें, काफ़ी देर बात कर सकते हैं। तो इस प्रकार से भक्त लोगों का दोनों का चित्त भगवान में लगना चाहिए। ध्यान दीजिएगा, उसी व्यक्ति को प्रबोधित किया जा सकता है कि उसका भी चित्त भगवान में लगा हो, नहीं तो मेरा अनुभव है कि कहीं कहीं क्लास देते हैं जो केवल फॉर्मेलिटी के लिए लोग आते हैं, तो चाहे कितना भी एक्सप्लेनेशन दिया जाए वो कुछ भी नहीं ग्रहण करते। वो केवल एक ग्रहण कर रहे हैं, इतना अच्छा आधा घंटा हो गया, बीस मिनट हो गया। जैसे महाराज एग्जाम्पल देते हैं कि कुछ पंडित जी होते हैं जो केवल कण के लोभ से, अन्न के लोभ से कथा करते हैं सत्यनारायण की। तो वो कुछ माता जी लोग आती हैं, कुछ माता जी जो पढ़ी लिखी भी नहीं होती, उन्हें कुछ नहीं पता होता और वो संस्कृत में बोल रहे होते हैं। वो माता जी वैसे अनपढ़ है, वो हिंदी भी नहीं पढ़ना जानती है और वो संस्कृत में बोलते हैं। तो भगवान का गुणानुवाद हो ये कुछ नहीं है। और माता जी भी वो एक कुछ नुकीली चीज़ ले आएगी और वो जो मट्टी होती है उस पर एक अध्याय खत्म होता है तो एक लाइन ड्रॉ करती है, उसे गिनना भी नहीं आता है। एक अध्याय हो गया, दो अध्याय हो गया, तीन हो गया, फिर खरा, उसे खराच मार दिया, समझ रहे ना, वन टू थ्री फोर फाइव, और उसके बाद सब चापी चापी खत्म हो जाता है। This is not Krishna katha, this is not addiction.
जहां सुनने की कोई उत्कंठा ना हो। और उत-, सुनने की उत्कंठा इतनी रेयर है, इतनी रेयर है कि इसको भगवान आप बोल रहे हैं। समझ में आया? मैं फिर से रिपीट करूं। सुनने की उत्कंठा इतनी अद्भुत है कि महा, महान ब्रह्मांडों के नायक, जिनकी आगे बहुत बड़े-बड़े देवता खटते हैं, क्या कहते हैं, अपॉइंटमेंट लेकर के आते हैं कि भगवान से मिल सकते हैं कि नहीं मिल सकते हैं, वह भगवान इस सेवा की प्रशंसा कर रहे हैं कि भक्त साथ में आकर के भगवान के बारे में चर्चा करते हैं। This is amazing, is it not amazing? क्या प्राइम मिनिस्टर आपके बारे में कभी ध्यान दिए हैं? आप लोग से, आप लोग के बारे में कभी सोचे हैं व्यक्तिगत रूप से? एक जनरल रूप में हमारी प्रजा है, लेकिन हम मर भी जाएंगे तुमको पता भी नहीं चलेगा। क्वाइट अमेजिंग। लेकिन अगर आप भगवान के बारे में चर्चा कर रहे हैं, अब भगवान के आगे प्राइम मिनिस्टर क्या कोई भी ज-, देवता भी कुछ नहीं है, तब भी भगवान उस कार्य को नोटिस कर रहे हैं कि भक्त मेरे बारे में आकर के बा-, बात कर रहे हैं। तो काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। आगे देखते हैं। गीता भूषण टीका। यह श्लोक भक्ति की प्रक्रिया का वर्णन करता है। किस प्रक्रिया से भगवान का प्रीतिपूर्वक भजन होता है? भक्त मेरे स्मृति परायण होते हैं, अर्थात मच्चित्ता होते हैं। इसका क्या मतलब होता है? किसी ना किसी रूप में भगवान की स्मृति वह करते रहते हैं, चाहे नाम जप हो, चाहे भोजन बनाना हो। क्या भोजन बनाते हुए आप भूल जाते हैं कि हम किसके लिए बना रहे हैं? हाँ, हमें याद रहता है हम अपने लिए बना रहे हैं। नहीं नहीं, <laughs> हमें अच्छे से याद रहता है भगवान के लिए बना रहे हैं। नहीं चख सकते, स्मृति है ना कृष्ण की, और उसमें भी आप लोग करते ही होंगे, भगवान की कथा ला के सुन, सुनते हुए करते होंगे, तब तो और आनंद आता है। हमें तो सब आप लोग सीख गए होंगे, अनुभव कर रहे होंगे, सिखा भी रहे होंगे। I think this is, कौन माता जी यहाँ पे है, हाथ खड़ा कीजिएगा, जो कथा सुनते हुए भोजन नहीं बनाती है। वाह, एक ने भी हाथ नहीं खड़ा किया। सो सबको शिक्षा प्राप्त हो गई। Very good, very good, sir, all trained devotees, very good. ठीक है, ये बहुत आसान बात नहीं है, ये आसान बात नहीं जितना आपको लग रहा है। हमारे एक व्यक्ति को हम जान रहे हैं, वो दीक्षित हैं, हमसे हमने दीक्षा नहीं दी, मतलब हमारे, मतलब हमारे जान पहचान में व्यक्ति वो दीक्षित में है, और वो रो रहे थे आंसुओं से कि हम बड़े परेशान हैं, हम ये हैं, हम यहाँ पड़े हुए हैं, ऐसे वैसा। अरे कहीं भी पड़े हुए हो, क्या कथा, कथा भी नहीं मिल रही है आपको? आजकल तो कितनी सुलभ है कथा, सुनना चाहिए। चलिए, तो चित्त उनका परायण का मतलब ऐसे समझिए, परायण का अर्थ क्या लिया था आपने, याद आ रहा है किसी को? अयन, इसको तोड़िए, पर प्लस अयन, अयन मतलब आश्रय, वेरी गुड, जहां पे दुखों की निवृत्ति, और पर मतलब सर्व सर्वश्रेष्ठ। तो स्मृति परायण है मतलब भगवत स्मृति ही उनका वह आश्रय है, वह वह सर्वोत्कृष्ट आश्रय है जिससे उनके सारे दुखों की निवृत्ति होगी और सब सुख की प्राप्ति होगी। इसे कहते हैं स्मृति परायण। इसीलिए मच्चित्ता। आप कुछ मत सोचिए, बिल्कुल प्रैक्टिकल है। आप ये सोचिए कि इस कथा में आप आते क्यों हैं? पैसे तो मिलते नहीं, ना डिग्री मिलेगी ना कुछ मिलेगा, सुख मिल रहा है इसलिए आते हैं। ये bhagwad gita का प्रवचन, ये भागवतम, ये भक्तों को सुखी करने के लिए है। ये समझिए इस बात को। और हमेशा ध्यान रखिए कि सुख वर्तमान में अनुभव किया जाता है, भविष्य में या भूतकाल में नहीं। वर्तमान में कथा सुनकर के हम लोग सुखी हो रहे हैं। बहुत बड़ी बात है, जगत में लोग क्या क्या बातें करते हैं, उससे सुखी नहीं होते, संतुष्ट नहीं होते। तो ये परायण हुआ ना, दुखों की निवृत्ति और सुख की प्राप्ति, और ये श्रेष्ठ है कि नहीं बताइए। केवल एक शब्द देखिए, स्मृति परायण, कितना अच्छी बात होगी। क्यों स्मृति परायण है? क्योंकि भगवत स्मृति ही उनके सारे सुखों का आगार है, आश्रय है, एकमात्र आश्रय है। तो ये हो गया। अच्छा, उसके बाद कह रहे हैं जैसे एक मछली पानी के बिना नहीं रह सकती है, उस प्रकार वे मेरा मेरे बिना नहीं रह सकते, मदगत प्राणा। अब ये एक बड़ा सुंदर बात है भाई। एक बात ये होगी कि उनकी इंद्रियां मुझ में लगी ही रहती हैं, लेकिन इसको और क्लियर बता रहे हैं, उनकी इंद्रियां, शुद्ध भक्तों की इंद्रियां भगवान में लगे बिना रह नहीं सकती हैं। अब कुछ क्लियर हुआ? एक है भाई इंद्रियों को लगाए हुए हैं, लेकिन एक है कि इंद्रियां लगाए बिना रह नहीं सकते हैं। Now this is different, more intense. जैसे मछली पानी के बाहर आते ही तड़पड़ाने लगती है, she becomes choked. ऐसे ही जो शुद्ध भक्त हैं उनकी इंद्रियों को अगर भगवान की सेवा नहीं करने को मिले तो वह महसूस करेंगे कि वह choked up, they are choked up. तो कहते हैं कि जप नहीं करेंगे या कथा मत सुनो या भगवान का प्रसाद नहीं ग्रहण करो, उसे बड़ी दिक्कत हो जाएगी। बड़ी दिक्कत नहीं, they will die, they will die, ये बात बोल रहे हैं। बहुत अच्छी अच्छी बात है, ये और क्लियर हो रहा है। अब आप कहेंगे हम लोग इस स्तर पे नहीं है। Well, can we think of giving up Krishna consciousness? जैसे जैसे भक्ति में हम आगे बढ़ते हैं तो जो भाव भक्ति का स्टेज है जिसमें अव्यर्थ कालत्वम होता है, एक क्षण भी भगवान की सेवा के बिना नहीं बिता सकता भक्त। सेवा के प्रारूप अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन एक क्षण भी भगवान की सेवा के बिना वो नहीं बिता सकता है। तो एक क्षण भी जैसे मछली पानी के बाहर नहीं रह सकती, वैसे वो एक क्षण भी भगवान की सेवा के बिना नहीं बिता सकता है। यह भाव भक्ति का स्टेज। तो आप ये देखेंगे कि धीरे धीरे करके वो जो भाव की अवस्था है वो कुछ कुछ अवस्था हमारे जीवन में नहीं आ रही है। ये नहीं कह रहे हैं कि हमारी इंद्रियां पूरी तरह संयमित हो गई हैं, लेकिन फिर भी आप देखिए कि इच्छा होती है कि काश मैं ऐसा भजन कर पाता। और ये स्वाभाविक रूप से होता है कि हम काश 24 घंटे भगवान की भक्ति कर पाते, यद्यपि हम नहीं कर पा रहे हैं, तो एटलीस्ट एस्पिरेशन तो हो सकती है ना। यानी ऐसी अवस्था होती है तभी तो भगवान वर्णन कर रहे हैं।
क्या चीज? ऐसी अवस्था अगर भक्तों को प्राप्त होती ही नहीं तो भगवान वर्णन ही क्यों करते? और ये एक नहीं, बहुत सारे लोग हैं, यहाँ पे एक वचन का प्रयोग नहीं हो रहा है। तुष्यंती इस बहुवचन, रमंती इस बहुवचन। तुष्ट होते हैं, सुखी होते हैं। समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ? यानी ऐसा नहीं कि आप भाव भक्ति को प्राप्त नहीं हो सकते या आप नहीं हो सकते, आप इसमें कोई कंपटीशन नहीं है। जो भगवान की भक्ति करेगा उसको ये स्थिति प्राप्त हो ही जाएगी। बहुत अच्छा है ना। जय। अच्छा, इस पे बड़ी मजेदार बात बोल रहे हैं परम पूज्य राधा रमन महाराज <laughs> विनोद बोल रहे थे, हे भगवान, भगवान हमारी तो स्थिति ऐसी है <laughs> कि मछली को जैसे पानी से निकालते हैं वो तड़पड़ाने लगती है, वैसे जैसे हमें इंद्रिय भोग नहीं मिलता है हम तड़पड़ाने लगते हैं। महाराज विनोद बोल रहे थे ऐसा। बद्धजीव की स्थिति है ना कि वो जरा सा उसको इंद्रिय तृप्ति नहीं मिलेगी तो परेशान हो जाएगा वो। आप देखिए जब नए लोग आते हैं या उनको लाया लवा दिया जाता है, मतलब ला के बिठा दिया जाता है क्लास में, तो अब उनको ऐसा लगता है कि मतलब सब तरफ से उन पर प्रहार हो रहा है, उनको जलन मच रही ना, नीचे तवे पे बैठ गए हैं, तुरंत घड़ी ये वो दस पाँच मिनट भी उनसे बैठा नहीं जाता है कि नहीं। तो उस अवस्था से लेकर के व्यक्ति परमहंस अवस्था को पहुंच जाएगा, जहां भगवान की सेवा के अलावा श्रवण कीर्तन में ही पूरी तरह से रमण करेगा। वे मेरे रूप, गुण व लावण्य आदि का बोध एक दूसरे को कराते रहते हैं। बोधयंता परस्परम, वे मेरे विषय में बोलते हैं, अर्थात मैं जो भक्त वात्सल्य का समुद्र हूँ और मेरे अति विचित्र चरित्र की चर्चा करते रहते हैं। एक बात आप छोटा सा पॉइंट याद रखना, चरित्र नहीं लिखा है यहाँ पे, चरित्र लिखा हुआ है। इट मीन्स कृष्ण भगवान की लीला कथा सबका उसमें वर्णन हो जाएगा। चरित्र मतलब कैरेक्टर होता है, चरित्र मतलब सभी कुछ उसमें आ गया, भगवान का लीला, भगवान के गुण, वो सब उसमें सम्मिलित हो गए। जैसे देखिए पूतना का वध, पूतना का जो श्लोक था वो अहो बकीयम स्तन कालकूटम जिघांसयाप्येद साध्वी लेभे गतिम दात्री उचिताम ततोन्यम कम वा दयालुम शरणम व्रजेमा। जिन भगवान श्री कृष्ण ने पूतना जैसी राक्षसी को जिनको मारने के लिए आए थे उसको भी माँ की गति दी, तो उनसे अधिक दयालु कौन है जिसकी मैं शरण लूं। तो बड़े भाव में उद्धव जी बात बोले, किसको बोले थे? विदुर जी को बोले थे। तो इस प्रकार से भगवान की यहाँ पे कृपा का वर्णन किया गया कि उद्धव नहीं, उद्धव जी के द्वारा उद्धव जी ने वर्णन किया। ऐसे करके बारंबार भगवान के गुणों का स्मरण करते हैं। जिनसे हम लोग प्रेम करते हैं उनके गुणों का स्मरण करते ही हैं, बिकॉज उनके गुणों के कारण हम उनसे प्रेम करते हैं। और जितना प्रेम होता है उतना गुणों का एप्रिसिएशन और अधिक होता है।
Prabhupada इसको समझाते हैं, Bhakti means increasing our appreciation for Krishna. Bhakti का मतलब है भगवान की, क्या बोलेंगे इसको पर, जो गुण हैं उनको सराहने की क्षमता को और बढ़ाना। जितनी भक्ति बढ़ती जाएगी उतना भगवान के गुण और अधिक समझ में आएंगे, तो फिर अन्यों के बारे में बात करने में कुछ इंटरेस्ट ही नहीं रहेगा। आप ये प्रैक्टिकल करके देख लेना, मत करना मत, लेकिन आप कर ही चुके होंगे कि कैसे इस जगत में किसी की भौतिक गुणों की चर्चा करते हैं, एकदम ड्राई लगता है, शुरुआत में लगता है इसमें रस हो, लेकिन रस कुछ भी नहीं, it's absolute waste of time. आप देखेंगे कि उसके बाद आप थकान का अनुभव करेंगे। Do you agree with, with this में पॉइंट? अच्छा, ये आप लोग कभी करते नहीं, ठीक है, ठीक है, दूसरा <laughs> तो, तो ठीक है, but it just drains you out, है ना? करना पड़ता है कुछ भी है, लेकिन जस्ट ड्रेन्स you out. पहली बात तो हम उस व्यक्ति को देख ही नहीं रहे हैं, और दिए उसके जो, जो उसका बैगेज है <laughs> ये बैगेज उसकी चर्चा में लगे हुए हैं, नेगेटिव पॉजिटिव कुछ भी। कारण क्या है? क्योंकि भगवान का स्मरण, भगवान की चर्चा, भगवान के संग का लाभ देती है। आप भगवान की अंतरंगा शक्ति के संपर्क में आते हो अगर आप भगवान की चर्चा को सुनते हो। इसीलिए ये यद्यपि शब्द बिल्कुल हिंदी जैसे लग रहे हैं, लेकिन ये हिंदी नहीं है, ये भगवान की अंतरंगा शक्ति से युक्त हैं, इसीलिए अच्छे लगते हैं। और वो अच्छापन या अच्छा लग रहा है आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते। इस प्रकार श्रवण, स्मरण और कीर्तन रूप मेरी उपासना के द्वारा वे ऐसे तुष्ट रहते हैं मानो वे अमृत पान कर रहे हों, और इस प्रकार वे ऐसे रमण करते हैं जैसे एक युवक एक युवती के कटाक्ष से सुख अनुभूत करता है। देखिए, बात समझने वाली होगी। अब बड़ा अजीब सा दृष्टांत दिया गया है। स्त्री सुख में जो सुख ढूंढते हैं वो उनको कहा गया है shrimad bhagavatam में वायस कौवा कहा गया है, और जो भगवान की कथा में सुख अनुभव करते हैं उन्हें हंस कहा गया है। <laughs> तो ये उदाहरण क्यों दे रहे हैं? तो अजीब सी बात है कि जैसे कौवा, अगर एग्जाम्पल दे इसको ट्रांसलेट करें कि कौवा जैसे व्यर्थ की चीज़ों में सुख भोगता है वैसे, तो अब पॉइंट समझ लीजिए, युवक जैसे युवती के प्रति बिना किसी कारण के आकर्षित होता है, वो बात समझाने के लिए बोल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि किसी युवक को ट्रेनिंग देनी पड़ती है कि भाई देखो तुम युवक हो, तुमको एक नव युवती के प्रति आकर्षित होना चाहिए, ऐसा कोई बताता नहीं है। सहज आकर्षण होता है, तो वो सहज आकर्षण को समझाया जा रहा है। और समझिए कि जो भक्त का वाकई जो वास्तविक भक्त है उसका जो आकर्षण भगवान के प्रति वो तो कोटि गुना अधिक है, लेकिन हम लोग को समझाने के लिए बात ये समझ में आती है कि एक सुंदर स्त्री को जैसे देख करके या उसके कृपा कटाक्ष को प्राप्त करने के लिए युवक लालायित रहता है, उस प्रकार से लालायित रहते हैं भक्त लोग। भक्त लोग आकर्षित होते हैं भगवान की कथा के प्रति, ये बात बोलने के जा रहे हैं। रमण मतलब उसका मन कहीं और जाता नहीं है।
कई बार लोग बोलते हैं हाँ हम तो उसके, हम, हम तो उसके और कुछ सोच ही नहीं पा रहे हैं, we become dysfunctional thinking about him. हाँ, वो मिल जाएगी तब भी कुछ काम नहीं कर पाओगे, <laughs> ये भी संभावना है। All this is just bogus. लेकिन उस प्रकार से जो लोग इंग्लिश में क्या बोलेंगे, इनामर्ड बोलते हैं, इनामर्ड, इनामर्ड हो जाते हैं या बिविल्डर्ड हो जाते हैं, तो ऐसे भक्त लोग चकित हो जाते हैं कथा में। भक्तों की तुलना इस युवक युवती से नहीं की जा रही, बस केवल इस जो आकर्षण जो अनुभव करते हैं उसकी बात बोल रहे हैं, सहज जो आकर्षण है। एक बात यहाँ पे थी, अमृत पाकर के जैसे व्यक्ति तुष्ट हो जाता है ऐसे तुष्ट होते हैं, और जैसे एक युवक युवती में रमण करता है उसका मन, वैसे वह रमण करते हैं। इसको श्रील रूप गोस्वामी जी ने कहा है, युवती नाम यथा यूनम यूनम च युवतौ तथा मनोभिरमते तद्वद मनोभिरमताम त्वयि। सुना आपने फिर से, बहुत अच्छा श्लोक है ना। युवती नाम यथा यूनम यूनम च युवतौ तथा तथे, अभी देखो बोला था मुंह से निकल गया, वो आ रहा तथैव तत्व विज्ञानम, <laughs> तत्व श्लोक चला गया। युवती नाम यथा यूनम यूनम च युवतौ तथा मनोभिरमते तद्वत मनोभिरमताम त्वयि। कितना सुंदर है ना, जैसे एक युवती का मन युवक में जाता है सहज रूप से, और एक युवक का मन सहज रूप से युवती में जाता है, परस्पर आकर्षण होता है, ऐसे भगवान मेरा मन आप में लगे रहे। मनोभिरमते तद्वत मनोभिरमताम त्वयि, ये श्रील रूप गोस्वामी कह रहे हैं। कितना अजीब सी बात है ना ये, लेकिन है। अच्छा हाँ, अब एक बात इंटरेस्टिंग है, कोई व्यक्ति, मैं इसका उदाहरण नहीं हूं, मैं बता रहा हूं, कोई व्यक्ति अमृत पी रहा हो तो उससे कहो पानी पियो तो क्या कहेंगे? मान लीजिए आपको वाकई अमृत मिल जाए, माइक पे बताइए, मैं थोड़ा पानी पी लेता हूँ इस बीच, पानी है? हाँ, तो यह बताएं कि अगर मान लीजिए आपके पास अमृत है और आप अमृत पी रहे हैं, तो आपको मैं कहूँ थोड़ा पानी पियेंगे सर, क्या बोलेंगे आप?
नहीं, अमृत पी रहे हैं तो पानी क्यों चाहिए?
हाँ, तो ये एक इंटरेस्टिंग बात है, आज शाम में भी क्लियर हो जाएगा कि अमृत कोई पी रहा है, उसमें लिखा हुआ है सुधया गुण कथया सुधया, भगवान की गुणों की कथा रूपी अमृत से उनके प्लावित उरु तापा, उनके सारे ताप नष्ट हो गए। जैसे भी मुझे इसमें प्यास लग रही, तो प्यास एक कष्ट है, ताप है एक, भूख एक कष्ट है, बहुत बड़ा कष्ट है। उसके लिए बंदर आपकी फ्रूटी भी सॉरी आपका चश्मा तक छीनने के लिए तैयार रहता है। <laughs> Vrindavana को पता है, वेरी भूख है, पापी पेट का सवाल है, क्या करेंगे। तो कथा रूपी अमृत ऐसा है कि उसका जो आस्वादन करने लग जाएगा वह जल मतलब क्षुधा और पिपासा को भी भूल जाता है। प्रमाण है शुकदेव गोस्वामी और परीक्षित महाराज, जो महान भक्त वैसे हो जाते हैं।
इस प्रकार से तुष्ट होते हैं कि उनको भोजन से भी संतुष्ट होने की जरूरत नहीं पड़ती। भक्ति में आगे प्रगति करेंगे तो ऐसा होगा। अच्छा एक चीज बताइए, क्या कभी आपको ऐसा नहीं हुआ कि जब इतना अच्छा लग रहा है कि भोजन के लिए उठने का मन नहीं करता? एटलीस्ट कभी-कभी ऐसा होता है। यहाँ तक कि वॉशरूम जाना पड़े, लगता है अब लौट के आएंगे तो भगवान कहेंगे वॉशरूम गया था, चलो अब तुमको टेस्ट नहीं देंगे। डर लगता है कभी कभी, कभी कभी भगवान ऐसा सुख देते हैं। अभी तो हम लोग बिल्कुल मतलब भक्ति में एकदम शुरुआत में भी नहीं है सर, मतलब हम लोग बाहर दरवाजे से दरवाजा पहुंच रहे हैं ऐसे कर लीजिए, <laughs> मतलब बिल्कुल कुछ भी नहीं कर रहे, but sometimes chanting is so pleasurable और कुछ कंट्रोल नहीं है। कुछ भगवान फॉर्मूला बता दें कि भाई ऐसा करो तो ऐसा हो जाएगा, रोज हो जाएगा, <laughs> ऐसा होता नहीं, but sometimes just so pleasurable. जब हम लोग अभी अनर्थ निवृत्ति में झूल रहे हैं तब ये सब मिल रहा है, तो सोचिए निष्ठा, रुचि, आसक्ति, भाव, प्रेम आदि में कितना सुख मिलता होगा। अनंत सुख जिसको मिल रहा है वो सब क्या भोजनवादी के बारे में सोचेगा, याद ही नहीं रहेगा। देह स्मृति नहीं जार, संसार बंधन कहाँ तार, उनको कहाँ ताप सताएगा। ठीक है, तो अब मैं, मैं ऐसे स्तर पे नहीं, इसलिए थोड़ा पानी पी ले लेता हूँ। चलिए, तो इस प्रकार से संतुष्ट रहते हैं। ऐसे भी वापस उस पॉइंट को जाएं तो मछली पानी में ही संतुष्ट रहती है। तुष्यंती मछलियां, मछलियां, एक मछली नहीं, मछलियां, और मछली पानी में ही मजे करती है <laughs> रमणती। मछली कभी पानी के बाहर निकलने के बारे में सोचती नहीं। मैं एग्जाम्पल आपको और अद्भुत दूंगा। परम पूज्य वृंदावन चंद महाराज, आज उनका सुबह प्रवचन मैं सुन रहा था, कहीं लाइव हो रहा था पंजाबी बाग से, तो महाराज बड़ी सुंदर बात कहे कि गोपियां कैसे भगवान में अभिनिविष्ट हैं, समाधिस्थ हैं। जैसे नदी समुद्र में जाती है तो उसकी अपनी सत्ता ही वो खो देती है, वो वो दिखाई नहीं पड़ता वो कहाँ गई। तो ऐसे गोपियां भूल ही जाती हैं वो कौन है। इतना अभिनिवेश रहता है कि वो कृष्ण की लीलाओं का वह अनुकरण कर लेती। मैं घबराओ मत, मैं इस गोवर्धन को उठा लूंगा। एक गोपी कालिया बन जाती है, एक गोपी कृष्ण बन जाती है, इस प्रकार से वो अपने को भी भूल जाती है। इतना एब्जॉर्प्शन, मद मत चित्ता, इतना चित्त उनका भगवान में अभिनिविष्ट है कि यह वह भी भूल जाती कि वह कृष्ण का स्मरण कर रही हैं। कुछ सुनाई पड़ रहा है? वह कृष्ण ही बन जाती हैं, अपने को ही भूल जाती हैं। सारार्थ वर्षणी देखते हैं। ऐसे अनन्य भक्त ही मेरी कृपा से बुद्धि योग प्राप्त करते हैं। कैसे भक्त? अहम सर्वस्य प्रभवो मत्तः सर्वं प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते माम बुधा। बुधा से पकड़ा, पकड़िए, बुधा भाव समन्विता, जो बुद्धिमान है वह भाव से समन्वित होकर मेरा भजन करते हैं। तो ऐसे अनन्य भक्त न अन्य अनन्य अनन्य भक्त ही मेरी कृपा से बुद्धियोग प्राप्त करते, बुद्धिमान हो जाते हैं एवं दुर्बोध होने पर भी पूर्वोक्त लक्षण युक्त तत्वज्ञान प्राप्त करते हैं। क्या पूर्वोक्त लक्षण युक्त ज्ञान है? कि भगवान ही सभी चीज़ों के प्रभव हैं और भगवान से सब कुछ प्रवर्तन हो रहा है, वह तत्व दुर्बोध है। क्योंकि जगत में हम देख रहे हैं लोग अलग-अलग प्रकार से कार्य कर रहे हैं और हम ये सोचते हैं कि सबका अलग-अलग सामर्थ्य है, इसलिए अलग-अलग कार्य करते हैं। लेकिन भक्त लोग समझते हैं कि कृष्ण हृदय में बैठे हैं सबको और सबको चला रहे हैं उनके पूर्वगत कर्मान के, कर्मों के अनुसार। ये बात भक्तों को बड़ी आसानी से समझ में आ जाती है क्योंकि भगवान की भक्ति करते हैं। तो कह रहे जो बात हमने पिछले श्लोक में बताई भगवान ने 10.8, वो कठिन बात है लेकिन भक्तों को समझ में आ जाती है। तो क्या आप कहेंगे कठिन क्या है? कठिन नहीं होता तो साइंटिस्ट क्यों नहीं समझ पा रहे हैं? और अगर नहीं लग रहा है तो उससे भी कठिन होगा उनको समझाना। समझ तो नहीं पा रहे हैं और उससे भी कठिन है कि उन्हें समझाएं कैसे कि भाई इस सृष्टि के पीछे एक व्यक्ति है और व्यक्ति कृष्ण है। तुम लोग तो सब भावुक हो, आ गए तुम लोग Hare Krishna वाले भावुक लोग, नाचने वाले, kartal पीटने वाले आ गए, आ गए तुम लोग मंजीरा बजाने वाले, तुम लोग क्या जानोगे कि कौन सृष्टि करने वाला है? कैन यू, मैं मजाक की बात नहीं कह रहा हूँ, आप समझा के देखिए कि कृष्ण पूरे जगत के स्रोत हैं, उनको एब्जर्ड लगेगा आइडिया। तो भगवान ऐसी बुद्धि उनको दे ही नहीं रहे, समझ ही नहीं पा रहे उनको। मच्चित्ता वे हैं जिनका मन मेरे नाम, रूप, गुण, लीला और माधुर्य के ही आस्वादन के प्रति लुब्ध है। Now this is very nice, this is very nice. जैसे मान लीजिए आपको कोई वस्तु पसंद हो, मैं एक नाम ले रहा हूँ आइसक्रीम, I am just saying, कहें आज आइसक्रीम प्रसादम है तो भाई देखो उसके लिए लोभ कितना होता है। हमको याद है परम पूज्य जय पताका महाराज की व्यास पूजा में प्राय प्राय आइसक्रीम बंटती है। वो आइसक्रीम कोल्ड होने के बजाय हॉट हो जाती है, क्योंकि आइसक्रीम तो कोल्ड होती है, उसके लिए वॉर हो जाती है हॉट। अरे उसको दो मिला, उसको चार मिला, अरे तुम तो ही नहीं रहा, ऐसा करके। तो क्योंकि लोग लोभी हैं उसके लिए, है ना, खाने पीने के लिए लोग लोभी होते हैं, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, बांटना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन जो भक्त लोग <laughs> मतलब जो लोग जिस प्रकार से लोभी हो जाते हैं वह चीज़ ठीक नहीं है। मुझे आज भी याद है उस समय कृष्ण हॉल था और वो एकदम थोड़ा कच्चे अवस्था में था, तो हम लोग को सेवा दी गई थी कि गेट मैनेज करें, तो एक बैरिकेडिंग लगी हुई थी, डंडे की ना, बैम्बू की बैरिकेडिंग थी। तो भक्त लोग या जो भी लोग आए थे इतने लोभी थे भोजन के, उस बैरिकेडिंग को उखाड़ कर फेंक दिए। <laughs> हम गुस्सा हमको हम प्रसाद पाएंगे, दिस इज अमेजिंग. फिर उन्होंने लोहे की बैरिकेडिंग बनाई छः फीट ऊंची, तो उसको फांद करके लोग आ गए कि हम पहले आएंगे। ऐसे हमने कहा भाई अभी तो शुरू भी नहीं हुआ है, ख़त्म होने का क्यों डरते हैं आप लोग? बट लोभी लोग ऐसे होते हैं। लोभ का मतलब क्या होता है? लोभ का एक गुण ये है कि जितना मिलेगा उससे संतुष्ट नहीं होगा।
दिस इज कॉल्ड लोभी। और ऐसा लोभ हमने चाहे, चाहिए ही। एक्चुअली यही लोभ ही कृष्ण की प्राप्ति कराने का एकमात्र तरीका है। तत्र लौल्यम एकम मूल्यम। भगवान कृष्ण की भक्ति, कृष्ण भावना को प्राप्त करने का एकमात्र तरीका क्या है? यह लोभ। अरे मैं और नाम जप कर लूं, मैं और कथा सुन लूं, यही लोभ है। और आप कहेंगे प्रभु जी लोभ जागृत कैसे होगा? अरे सिंपल सी बात है, ये बताइए कि आइसक्रीम का लोभ क्यों है? क्योंकि टेस्ट है, सिंपल। तो जो टेस्ट जैसे वर्धित वर्धित होता चला जाएगा वैसे वैसे लोभ बढ़ता जाएगा। तो मैंने पूछा परम पूज्य वृंदावन चंद्र महाराज को कि महाराज हमने ये सुना है कि भाई भगवान की प्रेम की प्राप्ति जब तक लौल्य नहीं हो नहीं प्राप्ति होती है। तो महाराज ने कहा बिल्कुल सही है, लेकिन क्या भक्ति स्वयं ही इस लौल्य को जागृत नहीं कर देगी? क्या आप लोगों के मन में कोई लालसा नहीं है, कोई लौल्य नहीं है कि ऐसे ही बस भजन कर रहे हैं? क्या कोई लोभ नहीं है? लोभ नहीं होता तो फिर बहुत सारी चीज़ों को कर रहे होते उस समय ना, वो छोड़ करके सुनने आए ना कुछ। I just want to tell you कि आप ऑलरेडी इस लोभ से इन्फेक्टेड हैं। कृष्ण के तत्व को, कृष्ण के गुण को सुनने की इच्छा है नहीं है? हाँ, वही तो बात, इसको लोभ नहीं कहा जाता है। और सुने, और सुने, और सुने, और सुने, और बहुत सारी बातें भगवान के बारे में जानने के लिए हैं। और यह तो आप अनुभव ही कर रहे हैं कैसे नित्य ही हर दिन कुछ नई बात आती है आचार्यों के द्वारा अलग अलग डायमेंशन से। आप शाम को आना देखना, मेरे लिए भी सुपर एक्साइटिंग है, एब्सोल्यूट एक्साइटिंग एक्साइटमेंट कि यहाँ क्या बोलेंगे, इस पे क्या बोलेंगे। जैसे कल हमने सुना था संरब्ध्य, संरब्ध शब्द ना, नहीं संरब्ध नहीं था, संराध्य, कि विदुर जी को पूजा क्यों करनी चाहिए मैत्रेय मुनि की। तो वहाँ कितनी सुंदर सुंदर बातें वहाँ पे आई थी। तो Krishna katha तो सीमित है। अगर यह लोभ जग गया, सुनाई पड़ रहा है, अगर Krishna katha का लोभ जग गया तो मटीरियल आपके पास बहुत है, आइसक्रीम लिमिटेड है या और अन्य चीज़ें लिमिटेड हैं, और उसको भोगने का सामर्थ्य भी लिमिटेड है। कितना खाओगे भाई? एक ब्रेक, दो ब्रेक ना, चलो गला बैठने के बाद पेट तो भर ही जाएगा ना, कितना खाओगे उसको आप? लेकिन Krishna katha तो मान लो मेरा सामर्थ्य बोलने का और आप लोगों को सुनने का, तो हम लोग सुबह से शाम तक भाई यही करते रह सकते हैं। और महाप्रभु करते भी थे ऐसा। परम पूज्य राधानाथ महाराज उनके मित्र थे, परम पूज्य भक्ति तीर्थ महाराज, तो वह उनसे मिलते तो पूरी रात कृष्णा कथा करते हुए मंगल आरती चले जाते। एक बार गौर सुंदर प्रभु, श्रीमान गौर सुंदर प्रभु बता रहे थे कि वो परम पूज्य राधानाथ महाराज के साथ गए बांग्लादेश। उस ट्रिप में महाराज ने कथा करना शुरू किया और कथा करते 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 करते, नहीं रात की बात हो गई, मुझे लगा दिन की बात थी, नहीं रात की बात थी। आठ बजे से क्लास शुरू हुई और फिर करते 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 रात के दो बज गए। फिर महाराज ने कहा अब इतनी कथा के बाद कीर्तन भी तो होना चाहिए। This is called attachment.
It's called attachment. तो कुछ और तरीके से नहीं होगा, कथा से कथा का प्रसव होता है। जितनी कथा सुनते जाएंगे उतना ही कथा में आसक्ति बढ़ती चली जाएगी। ये लोभ है। तो इसको हो गया मच्चित्त। मच्चित्त मतलब जिसका चित्त भगवान के नाम, रूप, गुण, लीला के माधुर्य के आस्वादन के प्रति लोभी है, तो कभी संतुष्ट नहीं होगा, और सुनना चाहेगा, और सुनना चाहेगा, ये बात है। तथा मदगत प्राणा वे हैं जो मेरे बिना अपने प्राणों को धारण करने में असमर्थ हैं, जिस प्रकार मनुष्य अन्न के बिना प्राण धारण नहीं कर सकता है। जैसे आप समझ सकते हैं कि कोई कहे कि भाई अन्न नहीं खाते हैं तो लोग कैसे बहुत तपस्वी मानेंगे, अन्न नहीं खाते हो तो अन्न केवल पोषण नहीं देता है। भगवान ने गीता में बोला है ना, अन्नात् भवंती भूतानि, अन्न से लोग जीवित रहते हैं। तो जैसे अन्न से व्यक्ति जीवित रहता है, ऐसे भक्त लोग के प्राण भगवान पर आश्रित हैं, भगवान की सेवा पर आश्रित हैं। मैंने एग्जाम्पल दिया था इसका कि हम लोग स्वप्न में भी अन्न खाना नहीं छोड़ते हैं, तो कभी स्वप्न में भी नहीं सोच सकते कि हम कल से भक्ति करना बंद कर दे रहे हैं। Is that sinking in? कल से अन्न खाना कितने लोग बंद कर रहे हैं? Please raise hands. क्या कल एकादशी है प्रभु जी? एकादशी तो निकल गई। कभी कभी जो नए भक्त होते हैं, ओह कल एकादशी है, इनका रिएक्शन है, ओह कल एकादशी इतनी जल्दी, अभी तो, अभी तो किसी तरह पार किया था, अभी, अभी फिर से है। वो मैं अपनी बात कर रहा हूँ। <laughs> ओ फिर से एकादशी है, ओह एकादशी, यानी कि अन्न, अन्न की प्लानिंग रहती है, अन्न छोड़ने की प्लानिंग नहीं रहती है। सुनाई पड़ रहा मैंने क्या कहा? अन्न की प्लानिंग रहती है, आजकल ये बनाएंगे कल वो बनाएंगे, अन्न को छोड़ने की प्लानिंग नहीं रहती है। तो ऐसे भक्ति करेंगे, वैसे करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, ये प्लानिंग भक्तों की रहती है। लेकिन भक्ति छोड़ देंगे तो भाई जिएंगे कैसे भाई, जिएंगे कैसे? हाँ ये, ये भी है कि हाँ ये दूसरा बात बोल रहे हैं, क्यों जिएंगे, जी के करेंगे क्या बताइए, ये भी अच्छा पॉइंट है, वेरी नाइस। यानी भक्ति इतनी आकर्षक है। ऐसे व्यक्ति बोधयंतः अर्थात भक्ति के स्वरूप प्रकार आदि को सौहार्द पूर्वक एक दूसरे को बताते हैं। अब इसका बड़ा सुंदर मतलब है। देखिए, भगवान का वर्णन तो हम भक्त लोग करते ही हैं, क्या भक्ति के स्वरूप का वर्णन नहीं करते हैं? क्या यहाँ स्वयं भगवान भक्ति का स्वरूप का वर्णन नहीं कर रहे हैं? भक्ति कैसे की जाती है, भक्ति का क्या लाभ है, भक्ति बहुत सारे फैसेट्स बोलते हैं, भक्ति के बहुत सारे प्रकार हैं, एक एक का लाभ, एक एक की महिमा, एक एक को कैसे किया जा सकता है, उसमें क्या अपराध होते हैं, क्या नहीं होते हैं, कैसे हम प्रगति कर सकते हैं, क्या इसकी चर्चा हम लोग नहीं करते हैं? प्राय प्राय प्रतिदिन ही चर्चा हो जाती है।
और सौहार्द समझते हैं, सौहार्द शब्द आया सुहृद से। सुहृद का क्या अर्थ होता है? सुहृद का मतलब होता है निरुपाधिक हिताकांक्षी। अभी तो और कठिन शब्द हो गया, अकारण हितकांक्षी, वेल विशर, लेकिन अकारण। कभी कभी संबंध होता है तो व्यक्ति वेल विश करता है। हमारे हमारे ताऊ के चाचा के भाई, व्हाटएवर, ताऊ के चाचा के भाई के मामा के लड़के हैं, समवेयर समथिंग, लेकिन कोई ऐसा बंधन नहीं है। सहज भाई वो भक्त हैं, हम भक्त हैं, तो सौहार्दवश बोलते हैं। सुहृद, अच्छा हृदय है उसके प्रति, सहज हितकांक्षी, या और कठिन शब्द क्या है, निरुपाधिक हितकांक्षी। उपाधि है ना कि मैं आपका बाप हूं मान लीजिए, तो मैं आपका हितकांक्ष हित कामना कर रहा हूं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, तब भी हित कामना कर रहे हैं। भाई देखो एक बहुत बड़ी बात है, संशय रह जाएगा भक्ति में तो दिक्कत आती है कि नहीं। जैसे एक भक्त हैं, तो आप समझ सकते हैं हमने कितनी बार समझाया कि भाई जप में नहाने का कोई नियम नहीं है। तो सुबह मेरे को मैसेज किया, प्रभु पानी नहीं आ रहा है इसलिए मैं जप शुरू नहीं कर पाया। तो आप लोगों को लगेगा ये बात तो समझ में आ जाती है, लेकिन लोग डरते हैं कहीं हम बिना स्नान किए जप करें तो ये कोई अपराध तो नहीं आएगा। हमने कहा चेक करो तो सब नाम अपराध में आता है कि नहीं आता है। आता है क्या ये सब? नहीं आता। महाप्रभु बोले तत्रार्पिता नियमित स्मरण न कालः। तो ऐसे संशय को निवारण करना जरूरी है, क्योंकि बहुत बार पानी नहीं आएगा तो आप जप नहीं करेंगे। पहले इससे हम आगे जाएं, क्या आप लोग इस बात का अनुभव करते हैं कि भगवान के साथ साथ भक्ति के तत्व का वर्णन बहुत ज़्यादा जरूरी है और बहुत ज़्यादा होता भी है चर्चाओं में हमारी, या हम खाली बोल ही रहे हैं और बस सुन रहे हैं? क्या आप लोग के मन में डाउट नहीं आता है पर मुझे इस अवस्था में भक्ति कर सकते हैं कि नहीं, यहाँ जा सकते हैं कि नहीं, वहाँ जा सकते हैं नहीं? कोई तो बता रहा था, पता नहीं कुछ, हाँ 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 हाँ, अरे हाँ, बहुत ज़बरदस्त। एक भक्त हमको पूछे कि कोई व्यक्ति पापी है, <laughs> सुनना, वो व्यक्ति पापी है, उसके जनाजे में चले गए तो क्या हमको पाप लगेगा? <laughs> बताइए। जनाजा समझते हैं, अर्थी उठाने में आपने कंधा दे दिया तो क्या आपको भी पाप लगेगा? हमने कोई ऐसा तो वर्णन कहीं लिखा नहीं गया है। अरे मुर्दे कोई Hare Krishna Hare Krishna सुना दो, <laughs> कोई मरने मरने वाले को। तो इस तरह की लोग बातें करते हैं और मन में संशय रहता है तो उसका निवारण भी भक्त लोग करते हैं। कोई भी सीनियर भक्त है या जो भक्त है उसका निवारण करते हैं। बहुत चर्चा होती है, भक्ति के तत्व की चर्चा बहुत होती है। भगवान नहीं बनना है हमको, भक्ति करना है ना, तो भक्ति ठीक से कैसे करें उसके बारे में चर्चा होती है। तथा माम अर्थात महामधुर रूप गुण लीला के महावारिधि, महावारिधि मतलब महासमुद्र, मेरे रूपादि का व्याख्यान और उच्च स्वर से कीर्तन करते हुए आनंद प्राप्त करते हैं। मतलब भगवान के सुंदर रूप का वर्णन करते हैं और उच्च स्वर से करते हैं।
ऐसे नहीं करते। हमने ये सुना है कि परम पूज्य राधा गोविंद महाराज जब टीका भी पढ़ते थे तो उसको बोल बोल के पढ़ते थे, जब कोई नहीं होता था तब भी। और ये हमने देखा है भक्तों से, साथ में और भक्त भी हैं, यद्यपि मैं तो स्वयं ही पढ़ता हूँ, लेकिन कि वह मतलब बोल के पढ़ना चाहिए, लेकिन एनीवेज वह मैं देखा कि जब उनको कुछ बोलेंगे, जैसे मैं परम पूज्य वृंदावन चंद्र महाराज के पास गया तो उनसे मैं कुछ पूछ रहा था तो संस्कृत टीका देखे और उसको बोलने लगे। It's very interesting. बोल रहे थे, फिर समझ रहे थे, फिर वो समझा रहे थे, बोल बोल के, कि वह टीका भी भगवान का यश है। आप परम पूज्य राधा गोविंद महाराज का अक्रूर मनोरथ सुनिए तो वहां महाराज संस्कृत में टीका पढ़ते हैं, फिर उसका अनुवाद करते हैं, फिर संस्कृत में टीका पढ़ते हैं, फिर उसका अनुवाद करते हैं। फिर महाराज एक प्रवचन में कहते हैं कुछ लोग कह रहे हैं कि बहुत संस्कृत हो रही है <laughs> लेकिन अगर थोड़ा सुनेंगे तो ध्यान से सुनेंगे तो समझ में आ जाएगा, वह भी भगवान का यश है। भाषा अलग हो सकती है लेकिन है भगवान का ही यश, तो वह भी उच्च स्वर में बोला जाना चाहिए। इसीलिए प्रभुपाद जी इनका एक स्टेटमेंट है बहुत अच्छा, गर्ग मुनि प्रभु बोल रहे थे, कोट कर रहे थे, कह रहे थे प्रभुपाद ने कहा my books are meant to be heard, मेरी पुस्तकों को सुना जाना चाहिए, जैसे वेद सुने जाने चाहिए उस प्रकार से। पढ़ करके पूरा काम नहीं बनता। क्या आप लोग अनुभव कर रहे हैं इस बात का? ठीक है, उच्च स्वर से बोलना चाहिए Hare Krishna Hare Krishna, तो आपका भी लाभ होगा और सामने वाले का भी लाभ होगा। इस तरह सभी प्रकार की भक्तियों में से, अब बहुत ध्यान से सुनना, इस तरह सभी प्रकार की भक्तियों में से श्रवण, कीर्तन और स्मरण को ही अति श्रेष्ठ कहा गया है। और अन्यत्र प्रभुपाद कहते हैं कि ये तीन ऐसी हैं कि बस ये तीन भी करेंगे तो भी परफेक्ट हो जाएंगे, और कुछ भी ना करें, विग्रह की सेवा नहीं भी करें तो भी, ये प्रभुपाद जी के स्टेटमेंट हैं। लेकिन क्योंकि हम लोग केवल श्रवण कीर्तन में स्थित नहीं रह सकते हैं, इतनी अभी रुचि नहीं है, तो इसलिए विग्रह की सेवा भी करते हैं और भी सेवाएं भी करते हैं ताकि हमारा मन पवित्र रहे, हम माया में ना जाएं। ये नहीं कि श्रवण कीर्तन हो गया चलो अब कुछ कुछ माया की विग्रह की सेवा कर लें, ना, ऐसा नहीं। अब भी अगर नहीं समझ में आ रहा तो मैं क्या कहूँ बताइए। कभी नेग्लेक्ट नहीं करना श्रवण कीर्तन स्मरण को। प्रभुपाद बड़ा स्पष्ट कहते हैं श्रवण कीर्तन नहीं करोगे तो तुम्हारे श्री विग्रह तुम्हारे गलत गृह बन जाएंगे कि कहाँ फंस गए। ये प्रभुपाद जी के स्टेटमेंट्स हैं। वे भक्ति द्वारा ही संतोष और आनंद प्राप्त करते हैं, यही रहस्य है। अथवा साधन दशा में भी भाग्यवश भजन के निर्विघ्न संपन्न होने से संतुष्ट होते हैं।
एक बात तो यह है कि भगवान की भक्ति करके संतुष्ट होते हैं, आनंदित होते हैं। दूसरा कह रहे हैं संतुष्ट होते हैं कि साधन दशा में भी भाग्यवश भजन के निर्विघ्न संपन्न होने से संतुष्ट होते हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब आप लोग बिल्कुल आसानी से समझ गए। सोलह माला जितने लोग की हो गई संतुष्ट हैं कि नहीं है? हम्म, समझ आ गया भैया हो गई आज माला। एक माता जी बोलती है टेंशन पूरी हो जाती है, खत्म हो जाता है। हमने कहा भाई माला टेंशन नहीं है, लेकिन आप जानते हैं कि माला हो जाती है तो आप एक संतुष्टि का अनुभव करते हैं कि भाई आज बिना किसी विघ्न के माला पूरी हो गई। क्या आप लोगों को कभी वो सपना आया है कि हमको तो कई बार सपना आया है कि मैं माला पूरी नहीं कर पा रहा हूँ, दिन बीता जा रहा है, आठ बज गए, ग्यारह बज गए, बारह बज गए, हुआ आप लोगों को सपना ऐसे? हमको दो कई बार आया सपना, फिर उठते अरे अरे टाइम हो गया मंगल आरती का, जो भी। This is this is very very painful. आप में से कितने लोग का अनुभव होगा, कोई हाथ कल हाथ नहीं खड़ा करता, लेकिन फिर भी आप लोग का अनुभव होगा कि कदाचित माला शाम के बाद मतलब सुबह नहीं पूरी होती तब बड़ी टेंशन होती, बड़ी असंतुष्टि होती है, ये कहाँ जा रहा है मेरा दिन, हरे कितना हरे कितना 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 हरे करना होगा। ये तो आपने अनुभव किया होगा ना कि माला ना हो पाए तो कितनी असंतुष्टि होती है। या कहीं सुबह उठ गए तीन बजे चार बजे और उठ के धमाक से माला किया आपने, पूरा छः सात बजे तक माला हो गई, कितना संतुष्टि होती है। अब आप बताओ कि जो आचार्यगण बोल रहे हैं आज से पाँच सौ से चार सौ पाँच चार तीन सौ साल साल पहले बोल रहे थे, वो आप आज भी अनुभव करते हो कि भजन व्रत पूरा हो गया तो संतुष्ट हो जाते भाई बिना किसी बाधा के हम जप कर पाए, है कि नहीं? अब आप लोग समझ रहे होंगे आप लोगों के चरणों को मैं क्यों खींचता रहता हूँ। मैं नहीं कह रहा हूँ कि चरणों में प्रार्थना करता हूँ, कहते हैं लग पुलिंग, क्यों माला नहीं हो रही है, कहाँ जा रहा है मन, क्या है? तो ये डांट लगाने का प्रयोजन क्या है? ये परंपरा में है ताकि आप सुखी रहें, संतुष्ट रहें। ऐसा नहीं है कि आप शाम को माला करेंगे तो कुछ नुकसान होगा, लेकिन सुबह कर लेंगे तो बहुत संतुष्ट रहेंगे, संतुष्ट रहेंगे और आराम से क्लास में आ सकेंगे, भोजन बना सकेंगे, सब कुछ कर सकेंगे। प्लीज़ इसको नेग्लेक्ट नहीं करना। ये बहुत बढ़िया बातें बोली है, ये सब सिद्धांत बोलना है, ऐसा नहीं कि आपके लिए मेरे लिए कुछ चेंज हो जाएगा। Srila Prabhupada जी ने सेवेंटी फर्स्ट चैप्टर कृष्णा बुक में बताया है कि अगर कृष्ण भावनामृत के भक्त सुबह उठ करके बड़े एकाग्रता से भगवान का नामोच्चारण करते तो उन्हें दिव्य संतुष्टि का अनुभव होगा। Why will you give up? मैं नाम ले दे रहा हूँ, पृथु प्रभु है Srila Prabhupada जी के शिष्य, बड़ा अपना अच्छा अनुभव बता रहे थे। कह रहे थे जब वो जवान जवान थे तो उनको सोलह माला करना बड़ा भारी लगता था, ये काम करना है वो काम करना है, रजोगुण है, सब हरे क्या होता है। कहने अब मैं हर रात्रि में प्रतीक्षा करता हूँ, मतलब सोते तो हैं लेकिन प्रतीक्षा करते कब सुबह होगी, ढाई बजेगा और मैं भगवान का नाम उच्चारण करना शुरू करूँगा। ऐसे इनका नाम और ले रहा हूँ मैं, द्रविड़ प्रभु, वो हैं इंग्लिश के एडिटर भागवतम के, आपने नाम इसमें सुना होगा। तो वो श्रीमान मुकुंद दत्त प्रभु के मित्र हैं, प्रभुपाद जी के शिष्य हैं। तो वो मुकुंद दत्त प्रभु बता रहे थे कि द्रविड़ प्रभु की स्थिति है कि रोज वह ऐसा जप उनका होता है कि वह दर्शनार्थी के लिए उठना नहीं चाहते।
Every day his chanting is like this. हमने सुना है कि मुकुंद गोस्वामी जी प्रभुपाद जी के शिष्य, वो मैंने सुना इस प्रकार से, मैं देखा नहीं, ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, मैंने सुना है कि जस्ट नॉट, अपने रूम के बाहर ही नहीं आते, is so absorbed in hearing chanting, वो ऐसे ही इतने एब्जॉर्ब हो गए हैं। इसको आप इमिटेट नहीं कर सकते हैं। जैसे हम लोग रात्रि में सो रहे होते हैं तो इमिटेट नहीं कर रहे होते कि हम सो रहे हैं, हम वाकई सो रहे होते हैं, उसमें एब्जॉर्ब होते हैं। एब्जॉर्प्शन को आप इमिटेट नहीं कर सकते हो, वो ऐसा टेस्ट उनको अनुभव हो रहा है। हाँ। तो हम खाली सब बातें कर रहे थे कि भक्त लोग संतुष्ट हैं भक्ति करके कि निर्विघ्न भजन हो गया, बड़ा अच्छा हुआ। उस अवस्था में वे अब एक और देखिए, युवा संतुष्ट हो गया तुष्यंती का और रमंती का देखिए, उस अवस्था में यानी साधन अवस्था में वे भविष्य में होने वाले अपने साध्य दशा का स्मरण कर मन ही मन अपने प्रभु के साथ रमण करते हैं। श्री भगवान के उपरोक्त कथन से रागानुगा भक्ति ही प्रकाशित हुई। मतलब वह सोचते हैं कि आगे जाकर कितना सुख मैं भक्ति में अनुभव करूंगा, कृष्ण से मिलूंगा, कृष्ण की सेवा करूंगा, ऐसी भी भावना उनकी हृदय में रहती है। रागानुगा भक्ति में व्यक्ति जो रागात्मिक भक्त हैं, जिनका राग ही जिन, राग ही जिनका स्वरूप है, मतलब राग के कारण, आकर्षण के कारण, सहज आकर्षण के कारण ही कृष्ण की भक्ति कर रहे हैं, जैसे कि माता यशोदा, राधा रानी या और गोपियाँ, भगवान के पार्षद जितने वहाँ पे गोलोक पे हैं, तो उनका अनुगमन करके वह भजन करते हैं। केवल शास्त्र आज्ञा से नहीं करते हैं, शास्त्र को छोड़ते नहीं हैं, लेकिन केवल शास्त्र की आज्ञा से भजन नहीं करते। भजन का उद्देश्य है राग। तो कह रहे हैं कि रमण का मतलब है कि उनका मन वह इस प्रकार से चिंतन करते हैं कि मैं भी भगवान की इस प्रकार से सेवा करूंगा, लेकिन इसका इंजेक्शन नहीं लगता है, इंजेक्शन नहीं लगता इंजेक्शन कि वह कल से चलो बहुत गीता हो गया, अब कल से हम रागानुगा। और अगर आप कहें कि गीता हो गया तो आपने यहाँ पे देख रहे गीता में भी रागानुगा भक्ति का वर्णन है, जैसा कि यहाँ पे चक्रवर्ती पाद बता रहे हैं। ओके, अगला श्लोक हम, अगली टीका को, प्रभुपाद जी की टीका को हम कल देखते हैं। हम उम्मीद है कि आपको बातें समझ में आए होंगी। कोई प्रश्न किसी भक्त का है? ये भक्त बोल रहे एकादशी में फास्ट टूटा ऐसा आया है सपने में, कई बार आया। ठीक है, दैट्स ओके। सपने में अगर कुछ गलत खा लिया तो उसका पाप नहीं लगता। <laughs> ठीक है, will stop here. Shrimad Bhagavad Gita की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।